यदि बल, त्वरण तथा समय को मूलभूत राशियों के रूप में लिखा जाए तो लंबाई की विमाएँ होंगी। तो लंबाई की विमाएँ यानी हमें क्या बोल रहा है, एल जो है हमारा किस पर डिपेंड कर रहा है, एफ पर कर रहा है। अगर हम इसकी पावर मान लें एक्स है और त्वरण ए कैपिटल में लिया है तो चलिए हम ए पर वाई हो गया और हमें बोल रहा है समय, समय को हम जेड मान लिए, ये हमारी जो है इस पर निर्भर कर रहा है। तो अब हम जो है यहाँ पर इनका जो है विमाएँ लिखेंगे और लंबाई की विमाएँ के, के साथ कंपेयर कर देंगे तो हमें मालूम चल जाएगा कि लंबाई की विमा, विमा जो है क्या होगी। तो चलिए हम देखते हैं। तो यहाँ से देखें एफ क्या हो, हो जाएगा, यहाँ से एफ जो है ये हो जाएगा एफ की एम एल टी की पावर माइनस दो, इसकी पावर एक्स, ए का क्या होता है मीटर स्क्वायर यानी एल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वाई, और टी जो है हमारा क्या है समय, ओ सॉरी ए क्या है एरिया नहीं है, ये त्वरण है। तो त्वरण का होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यानी एल टी की पावर माइनस दो और ये हो जाएगा पूरे का वाई, और टी जो है समय है तो टी का जेड। अब यहाँ से हम एम की पावर देखें तो एम की पावर हो जाएगा ये एक्स और यहाँ कुछ है नहीं तो एक्स। एल की बात करें तो एल का हो जाएगा यहाँ से एक्स और यहाँ से क्या हो जाएगा प्लस वाई और यहाँ पर कुछ है नहीं तो जीरो रहेगा। अब बात करें टी की तो टी की बात करें यहाँ से तो माइनस दो एक्स और इससे क्या हो जाएगा माइनस दो वाई प्लस यहाँ से जेड। अब एल की विमा क्या होती है, ये हो जाएगी एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की सॉरी एल का और ये टी की पावर जीरो। तो यहाँ से अगर हम एक्स देखें तो एक्स बराबर क्या मिलेगा हमें जीरो, और, और हमें क्या दिया है एल, यानी अगर हम देखें एक्स प्लस वाई बराबर क्या है तो एक है, तो यहाँ से एक्स बराबर जीरो तो वाई बराबर हमें मिल गया एक, एक हमें मिल गया। अब यहाँ से देखें टी, टी का अगर हम कंपेयर करें तो माइनस दो एक्स माइनस दो वाई प्लस, प्लस जेड है, ये जेड बराबर क्या है जीरो है। तो चूंकि एक्स बराबर जीरो रख देंगे तो ये जीरो हो जाएगा हमारा पूरा टर्म, ये जीरो हो गया। यहाँ से दो वाई जो है, दो वाई, वाई की जगह एक रखेंगे तो जेड बराबर हमें क्या मिल जाएगा दो। तो सिंपली ये वैल्यू जब हम यहाँ रखेंगे तो ये हमारा एल किस पर डिपेंड करेगा, एफ की पावर जीरो, ए की पावर एन, ए की पावर वन और टी की पावर दो, यानी एल हमारा किस पर है ए टी स्क्वायर, यानी हमारा जो लंबाई की विमाएँ होंगी वो किस पर निर्भर करेंगी ए टी स्क्वायर, यानी हमारा option number D correct answer है। Thank you.